नमस्कार, मैं हूं राम किंकर सिंह। दिल्ली तक की खास पेशकश में आपका स्वागत है। मेरे साथी अंकित खंडेलवाल के जरिए हम ये वीडियो बना रहे हैं। आज दिल्ली के लिए चिंताजनक बात ये हुई क्योंकि आज दिल्ली में मंकी पॉक्स का एक केस आया और मंकी पॉक्स के इस केस की वजह से सभी हलकान हैं। हालांकि दिल्ली सरकार ने साफ तौर पर कहा है घबराने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इसके लिए बाकायदा इंतजाम भी किए गए हैं। और इंतजाम खासकर ये कि कोविड का जो सबसे बड़ा अस्पताल था लोकनायक जयप्रकाश अस्पताल, जिसे हम LNJP अस्पताल भी कहते हैं, उसे मंकी पॉक्स का नोडल अस्पताल बनाया गया है। यानी यहाँ पर के जो स्टाफ हैं, जो डॉक्टर हैं और जो दूसरे टेक्नीशियंस हैं, उनको खास तौर पर प्रशिक्षित किया गया है कि जब भी मंकी पॉक्स का कोई केस आता है तो वो किस तरह से डील करें। यानी दिल्ली, केरल के बाद दिल्ली ऐसा राज्य बना जहां पर मंकी पॉक्स का ऐसा केस आया। और मंकी पॉक्स को जानकर आपके बारे में बहुत आपको हैरानी होगी कि यह एक ऐसा वायरस है जो कि कोरोना से बहुत सारी समानताएं रखता है, लेकिन उसे है बिल्कुल जुदा। और किस मायने में? क्योंकि यह एक DNA virus है, ह्यूमन टू ह्यूमन, यानी अगर किसी को मंकी पॉक्स हुआ है और आप उसके संपर्क में आते हैं तो जाहिर तौर पर आपको ये भी हो सकता है। अगर किसी को मंकी पॉक्स हुआ है और आप उसके कपड़े शेयर करते हैं तो भी ये आपको हो सकता है। और साथ ही साथ अंदाज़ा लगाइए कि कितना आसान है इसे समझ पाना, लेकिन कंफ्यूज तब हो जाएंगे जब आपको लगेगा इसके लक्षणों को देखकर, क्योंकि जिस तरह से कोरोना के लक्षण हैं उस तरह से इसमें लक्षण हैं, लेकिन कई बार शरीर में खुजली के साथ रेशेज आते हैं, मसल पेन होती है, और यही वजह है कि हम इसे डिफ्रेंशिएट कर पाते हैं कि यह मंकी पॉक्स है जबकि कोरोना नहीं है। तो ऐसे में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनको ये समझने की ज़रूरत है कि कहीं वह मंकी पॉक्स के शिकार हों और कोरोना न समझ बैठें, लिहाजा जब भी कोई ऐसा लक्षण दिखे तो उनको आस पास के डॉक्टर के पास ज़रूर जाना चाहिए। दूसरा, आप बच कैसे सकते हैं? बचने का सबसे ख़ास तरीका वही जो हम कोरोना में अब तक इस्तेमाल करते आए हैं, वो ये कि मास्क लगाना, सोशल डिस्टेंसिंग करना और साथ ही साथ दूसरे से दूरी बनाकर रखना, क्योंकि पता नहीं है कि सामने वाला मंकी पॉक्स से संक्रमित है या नहीं है। और ऐसे में अगर जांच की बात की जाए तो इसकी जांच कैसे होती है? इसके लिए ख़ास तौर पर जो जांच है वो ये है कि हमेशा स्किन से जांच होती है, स्किन से स्लेट निकाले जाते हैं। और ख़ास बात यह है कि जो पुणे में वायरोलॉजी इंस्टीट्यूट है वहाँ पर इसकी बाकायदा जांच की जाती है। तो साफ तौर पर हमें ये देखना होगा कि इससे घबराने की ज़रूरत नहीं है, चिंता होने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन ये ज़रूर है कि हमें ये ध्यान रखना होगा, एहतियात बरतना होगा कि कहीं ये हमें जो है दिक्कत न कर दे, कहीं ये हमें परेशान न कर दे। और बड़ी ख़तरनाक बीमारी है ये, जो कि सिर्फ और सिर्फ अफ्रीका में ही नहीं फैली और बल्कि यह दूसरे और राज्यों में फैली। तकरीबन 20 ऐसे देश हैं एक आंकड़े के मुताबिक जहां पर ये मंकी पॉक्स का वायरस लगातार फैला है। और अभी तक भारत एक ऐसा देश है कुछ मायनों में हम कह सकते हैं कि यहाँ पर एक भी मृत्यु monkeypox के जरिए नहीं हुई है। और अगर monkeypox के जरिए जो मृत्यु दर हम देखें, जो कोरोना के मामले में हमने देखा था, तो ऐसी जो मृत्यु दर है वह बहुत कम है और ना के बराबर है। यही वजह मैं कह रहा हूँ इसे घबराने की ज़रूरत नहीं है और सिर्फ और सिर्फ एहतियात बरतने की ज़रूरत है। और इसीलिए साफ तौर पर LNJP ने तैयारी की है और 6 बेड का एक अस्पताल बनाया है और उस 6 बेड के अस्पताल में जो अलग अलग डॉक्टर्स ख़ास तौर पर प्रशिक्षित किए गए हैं कि वह जो है पेशेंट को देखेंगे जो कि monkeypox से ही संबंधित होगा और एक ख़ास तरह का इलाज, एक ख़ास तरह की देख रेख और साथ ही साथ स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर जो कि सरकार की तरफ से जारी किए गए हैं उसका इस्तेमाल करते हुए ये तमाम डॉक्टर्स बाकायदा इस बात का ध्यान रखते हैं कि कभी कुछ ऐसा ना हो कि कोई कोरोना संक्रमित पेशेंट आए और उसका इलाज जो है monkeypox की तरह किया जाए या फिर इसका उल्टा भी हम कर दें। तो जाहिर तौर पर काफ़ी ज़्यादा ध्यान रखने की ज़रूरत है। ऐसे में सिर्फ और सिर्फ एक ही तरीका है बचने का कि मास्क लगाइए, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन कीजिए, तब जाकर आप कोरोना के साथ साथ monkeypox से भी बच सकते हैं। तो मेरे साथी अंकित खंडेलवाल और दिल्ली तक की पूरी टीम को दीजिए इजाज़त। फिर हाजिर होंगे एक नए मुद्दे के साथ जो सीधा आपसे ताल्लुक़ रखता है।